इस वीडियो में हम बात करेंगे दो नौंबर 2018 से सम्मधित करन्ट अफेस के सभी महत्पूर्ण प्रश्णू के बारे में और साथे साथ उन प्रश्णू से रिलेटेड जो मोस्ट इंपोर्टन पॉइंट होंगे आपके एक्जाम के लिए वो भी मैं आपको बताने वाला हू मैं आपसे कुछ क्वेश्ण पूछूंगा जिनके आंसर आपको कमेंट में लिखने है इसी तरीके से कल की वीडियो में भी आप लोगों से कुछ क्वेश्ण पूछे गए थे और आप में से काफी लोगों ने उनकी आंसर भी दिये थे तो उन क्वेश्ण के सही आंसर क्या पहले स्टार्ट कर रहे हैं पहला कोशिन है कि केंद्र सरकार ने एक नवंबर 2018 को किस राज्य में इस्तित जार सुगूरा हवाई अड़े का नाम बदल कर बीर सुरेंद्र साई हवाई अड़ा जार सुगूरा करने का फैसला किया है तो याद रखियेगा इसका सही आंसर है उ उड़ेषा में इस्तित है और इसी का नाम बीर सुरेंद्र साई हवाई अड़ा कर दिया गया है कि इन सरकार की तरफ से याद रखियेगा कि ये उड़ेषा के परसिद्र सुगनता सैनानी थे जो भारत को सुगनता से अंधुलन हुआ था उसमें इनका बहुत बड़ा जिंदा थे ठीक है 75 साल तक इनका पुरा जीवन था 75 साल तक इस जिंदा रहे जिसमें से इनने अपने जिंदगी के 36 साल जेल में बिता दिये थे ठीक है सिर्फ आजादी के लिए तो यह जिस आपको याद होना चाहिए इसको याद रखेगा इंपोर्टन पॉइंट है यहां आप थोड़ा सा उड़ीशा के बारे में देख लिए राजधानी है उड़ीशा की होनेश्वर राजपाल है गड़ीशी लार वर्तमान में मुक्यमंत्री है नबीन पतनायक और जो यहां की राजभासा है वो है उड़िया ठीक है तो यह जिस आप याद रखेगा चार चार इन क्वेशन है हमारा कि निम्न में से किस स्टील बिनिर्मान कमपनी को होंकी विश्वकप 2018 का आयूजग भागिदार गोशित किया गया है तो पुरुस होंकी विश्वकप कि यहां पर बात हो रही है इसका जो सही आंसर है वो है टाटा स्टील ओके टाटा स्टील को से 20 दिसंबर तक ठीक है इसी बार 2018 में और यह जो संस्क्रण है यह इसका चौदवा संस्क्रण है और इस बार इनका आयूज़न हो रहा है भुनिश्वर में यह आपको पता होना चाहिए उडिशा की राजधानी है भुनिश्वर और इससे पूर्व कि अगर बात करें तो इससे पूर्व जो है 1982 में मॉंबई में विश्वा होकी कप का आयूज़न हुआ था और 2010 में दिल्ली में विश्वा होकी कप का आयूज़न हुआ था तो दो बार भारत में विश्वा होकी कप का आयूज़न हो चुका है और इस बार फिर से हो रहा है यानि कि यह तिसरी बा जो है भारत में इसका आयोजन किया जाएगा तो यसी आप याद रखिएगा इसके बाद लास्ट पॉइंट की जो होंकी इंडिया है उसके मुख्य कारिकारी अधिकारी जो है यानि कि सीयों है वो है एलीना नोमान तो इनका नाम भी आपको यहाद होना चाहिए तो अगर जो मैं आपको यहाँ पर से बताता हूँ यह आंसर सही है इसका इसके बाद यहाँ पर से देखे जो पॉइंट बता रहा हूँ वो याद रखेगा उद्दिश क्या इसका तो इसका उद्दिश क्या है बेसिकलि इसमें क्या होगा है जो किसान है उनको जो है उनकी भूमी मे जो सिचाई वगरा को करते हैं खेतु में उसके लिए जो है सौर उर्जा की उपयोग में वृद्धी की जाएगी जैसे बिसके लिए देखा होगा अगर आप गाओं वगर ऐसे हैं तो लाइट वगरा की समस्या बहुत ज़दा रहते हैं याद रखेगा इस योजना के तहत होगा क्या इसमें 90% की सबसीडी दी जाएगी करीब 5000 पंप जो है इसमें दिये जाएंगे लोगों को जो किसान वगरा है और 90% सबसीडी दी जाएगे को और यहां पर से उड़ीशा के जो मुख्यमंत्री है वो है नवीन पटना है तो यह से आपको पता होना चाहिए बाकि राजदानी राजपाल वगरा सभी कुछ जो है हम इससे उपर भी देख चुके है ठीक है राजपाल गड़ेशी लाल मुख्यमंत्री नवीन पटनाया कि आपर दे रखा है बोनेशवर जो है राजदानी है यांकी और राजपासा है उड़िया तो यह सब मैं आपको बता चुका हूँ अपर ही अब देखिए हमाई पास है पहले भारती बन गए है यह याद रखेगा पंकज आडवानी पूरे महरास्ट के रहने वाले हैं और 2006 में इनको राजीव गांधी खेल रतन पुरसकार से भी संभानित किया गया था याद रखेगा खेलों का सरवोच समान है यह भारत में ठीक है राजीव गांधी खेल रत्न पुरसकार 2006 में इनको दिया गया था पंकज आडवानी जो हैं वो 19 बार बिश्व चैंपियन का किताब जीच चुके हैं तो यह जीज भी अगर आपसे पूछे जाती है कि पंकज आडवानी कितनी बार बिश्व चैंपियन स्टिप का किताब जीच चुके हैं तो 19 बार जीच चुके हैं यह चीज पता याद रखेगा इंपोर्डन क्वेशिन है एकजाम के लिए आपको पता होना चीए इसके बाद पांचवा क्वेशिन है हमारा कि हाली मैं निमनमे से किसे यह ITBP का महानिदेशक नियुक्त किया गया है तो सुर्जी सिंग देशवाल को ITBP का नया महानिदेशक नियुक्त किया गया है और 31 अक्टोबर को इनकी नियुक्ती मनजूर हुई थी याद रखेगा कि वो 31 अगस्ट 2021 तक अपने इस पत पे नियुक्त रहेंगे किस पत पे यह महानिदेशक के पत पे ठीक है तो 31 अगस्ट 2021 से पहले पहले अगर आप से पुछा जाता है कि ITBP के महानिदेशक कौन है तो है सुर्जी सिंग देशवाल ITBP की स्तापना 1962 में हुई थी जब भारत और चीन के बीच में तुरह से तनाव हुआ था तो उस वक्त जो है उस लड़ाई के बीच में इसकी स्तापना की गई थी ठीक है ITBP की स्तापना 1962 में और इसका जो में कार है वो भारत और तिबब सीमा की रक्षा करना है तो बस इतना ही था इसका करम शुरू हुआ है दिल्ली में जो वायू परदूशन है उसका इस्तर बहुत ज़्यादा खतरनाक लेबल पर पहुंच चुका है जिसकी वज़े से जो है इस कारिकम को यहां पर चलाए गया है एक नौमबर से दस नौमबर तक यह कारिकम यहां पर चलेगा और याद रखिए का केंद्रिये प्रियावरान वन जलवायू परिवर्तन मंत्री जो हैं वो हैं डौक्टर हर्शवर्दन तो केंद्रिये प्रियावरान मंत्राले की एक यह अभियान है और साथ में इसमें दिल्ली सरकार कभी सयोग है तो आपको इसे पता होने थी यह अभियान कहां चलाया जा रहा है और कब से कब तक चलाया जाएगा इसके बाद हमाई पास साथवा कुशन है कि निम्मे से कौन सा भारती है नौसेना जहाज साथ महिने बाद पूरी दुनिया का चक्कर लगाकर वापस भारत पहुचा है तो इसका जो सही आंसर है वो है INS तरंगिनी INS तरंगिनी जो है वो भारती नौसेना का जहाज है जो पूरी दुनिया का चक्कर लगाकि भारत वापस पहुच गया है 31 अक्टूबर को यह भारत पहुच गया था और जो अभियान था जिसके तहती गया था लुकायान 18 और इस जलवाई जो यह जो यात्रा थी इनकी इसमें जो है इसने 13 देशों की यात्रा थी इसमें मानने तो यह चीज़ आप याद रखेगा इस चीज़ को भी INS तरंगिनी जो है एक नॉमबर 2008 को निम्न में से किस राज जिन ने अपनी स्तापना का 63 मतलब स्तापना दिवस मनाया है 63 स्तापना दिवस किस राज जिन ने मनाया है तो इसका जो सही आंसर है वो है मद्यपरदेश ने मद्यपरदेश राज जिन ने अपनी स्तापना का 63 जो है इस बार सेलिब्रेट किया है एक नॉमबर 2018 को इसका 63 जो है स्तापना दिवस्ता 1956 में मद्यपरदेश की स्तापना हुई थी और मद्यपरदेश की राजधानी है बोपाल, राजपाल है मुख्यमंत्री है सिवराज सिंग चोहान तो इस सभी चीज़ें याद रखिएगा मुख्यमंत्री राजपाल, राजधानी और इसकी स्तापना कब हुई थी खास करके वो भी आपको बता होना चाहिए एक नॉमबर 1956 को इसकी स्तापना हुई थी इसके बाद मैं पास नाइंत ओला कोशिन है कि वित्त मंत्राले के अनुसार अक्टूबर 2018 में कितना जीएस्टी संग्रा हुआ है तो ये कोशिन खास करके ऐसे एक्जाम्स के लिए इंपोर्टन होते हैं या फिर बैंकिंग सेक्टर के लिए इस तरह के कोशिन जादा इंपोर्टन होते हैं तो इसको जो सही आंसर है वो है लगभग एक लाग करोड उपए वित्त मंत्राले के नुसार अक्टूबर 2018 में जीएस्टी संग्रा में एक लाग सास सो दस करोड उपए जो है संग्रा हुआ है यानि कि सरकार को जो है कुल इतना पैसा मिला है जीएस्टी के माध्यम से तो ये चीज़ आपको यहां से पता होने चाहिए अगर बात करें भारत की तो भारत में एक जुलाई 2017 को जीएस्टी लागू हुआ था और ये चीज़ आपको यहां से पता होने चाहिए ठीक है और केंद्री ये वित्तमंत्री अरोन जेकली है ये चीज़ भी आप याद रखिएगा तो वित्तमंत्राले के तरब से ये बयान दिया गया है ये आकड़े जारी किये गए है कि इतना जेस्टी पराप्त हुआ है तो आपको वित्तमंत्री का नाम पता होने चीज़ वर्तमान में कौन है क्वेशन नमबर दसवा है कि हाली में कि देश ने सीधे जमीन पर उतरने वाला रोकेट का सफल परिक्षण किया है तो इसका जो सही आंसर है वो है चीन ने सीधे सीधे जमीन पर उतरने वाले रोकेट का सफल परिक्षण किया है इससे होगा क्या आने वाले टाइम में जो भी अंतरिक शियात्री बेज़े जाएंगे या फिर जो भी अंत्रिक्ष यात्रा के लिए कह सकते हैं या फिर किसी भी तरीका का कोई अगर उपग्रह भीजा जाता है तो उससे जो है जिस रॉकेट सो भीजा जाएगा अगर वो रॉकेट का वापस हो से जमीन पर आ जाता है तो उससे क्या होगा कि उसका दुबारा उप राष्ट्पती हैं सी जिन्पिंग तो इसी जियाद रखेगा राष्ट्पती मुद्रा रास्थानी और जो यह बनाया गया है रॉकेट इसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए आप बात करते हैं कल के प्रश्णू की कर्मेन आपसे पूछा था कि 28 अक्टूबर 2008 को जेर बोल सुनारो किस देश की राष्ट्पती चुने गए हैं तो सिंपल सा आंसर था और इसका जो सही आंसर है वो है ब्राजील ब्राजील के राष्ट्पती चुने गए हैं यह आपको पता होना चाहिए इसके बार मैंने डिटेल से बताया है आप लोग देख सकते हैं 29 किस अप्टूबर के करेंडर फियस में इसके बाद सिक्कीम की राजदानी क्या है मैंने आप से पूछा था तो यह कुछन भी बहुत सिंपल था सिक्कीम की राजदानी गंगटोक है यह जिस आपको यहां से पता होने जिनका गलत था वो लोग एक बार देख लीजएगा मल इसका सही आंसर है याद रखेगा इसके बाद बात करते हैं आपके लिए आज के प्रश्ण की आपके लिए आज के जो प्रश्ण है वो भी काफी सिंपल है पहला प्रश्ण तो यह है कि 29 अक्टूबर को गुजरात का पहला मेगा फूट पार्क किस इस्तान पर खोला गया आपको नहीं आतो तो गयस करिए कौन सा सही होगा इसका आंसर मैं आपको नेक्स वीडियो में बताऊंगा और ठाट कोशिन आपके लिए है कि मिर्दुला सिंग निमनमे से किस राज की राज्युपाल है यह भी आपको बताना है और यह कोशिन भी काफी सिंपल है इसके बा